नूपुर शर्मा के बयान के विरोध में रांची में भी जबरदस्त हिंसा हुई और हिंसा में जख्मी 2 लोगों की मौत हो चुकी है। 2 लोगों की मौत हो चुकी है। शहर में तनाव है। कई धार्मिक संगठनों ने आज भी बंद बुलाया। प्रशासन की तरफ से धारा 144 लगा दी गई है। लोगों से अपील की जा रही है कि वो घर से बाहर न निकलें। तनाव को देखते हुए पुलिस ने यहां फ्लैग मार्च किया है। 2 लोगों की मौत और रांची में अब मुनादी। लोगों से कहा जा रहा है कि घरों से बाहर ना निकलें।
अब इकरा मस्जिद से आगे प्रदर्शनकारी जिस रोड पर बढ़े थे, हम उस रोड पर आगे चल रहे हैं। सारी दुकानें, लगभग भी नहीं, लगभग सारी ही दुकानें यहाँ पर बंद हैं। दोनों तरफ अगर मैं कुछ देख पा रहा हूँ तो सिर्फ और सिर्फ सुरक्षा बल हैं। झारखंड जगुआर हो, पुलिस के लोग हों, ये तमाम सारे लोग यहाँ पर तैनात हैं। इसी सड़क पर जो जुलूस था वो आगे बढ़ा। जो स्थानीय लोगों से हमने बात की, खासकर जो मुस्लिम समाज के लोग थे, वो भी ये मान रहे हैं, लेकिन उनका आरोप यह है कि सबसे पहले दरअसल वहां मंदिर की ओर से गोली चलाई गई, उसके बाद से रिटेलिएशन में इन्होंने पथराव किया। और देखा तस्वीरें जो हमने देखी, आंसू गैस के गोले पुलिस ने चलाए, हवाई फायरिंग भी करनी पड़ी ताकि भीड़ को तितर बितर किया जा सके और कानूनी व्यवस्था को उसको बहाल किया जा सके। अब आप सड़कों पर अगर आप कुछ देख पाएंगे तो सिर्फ और सिर्फ सुरक्षा है। दुकान, मकान, जितने भी प्रतिष्ठान हैं वो सब कुछ बंद हैं। जाहिर है तनाव है, इसी के चलते अभी भी चाहे मोबाइल इंटरनेट हो या इंटरनेट हो, उसको पूरी तरह से ठप कर दिया गया है। दरअसल सबसे बड़ी चुनौती ये है कि दोनों पक्षों की ओर से बड़ी संख्या में कहीं फेक वीडियोस या कुछ ऐसे वीडियोस न साझा किए जाएं सोशल मीडिया पर, जिससे और उन्माद फैल सके या इससे माहौल और खराब हो सके। और इसी के चलते जो है प्रिकॉशनरी मेजर जिसको कहा जाता है, वो एहतियात के कदम यहाँ पर उठाए जा रहे हैं। यही वो सड़क है, दोनों तरफ से जो प्रदर्शनकारी थे जुलूस लेकर के आगे बढ़े थे, और यही वो इलाका है जहां पर हम इस समय, ये एपी सेंटर है जहां पर इस पूरे हिंसा की शुरुआत हुई, जहां पर पथराव हुआ, पुलिस की ओर से भीड़ को तितर बितर करने के लिए गोली भी चलाई गई, हवाई फायर भी हुआ। ये है वो हिंसा का केंद्र जहां हम पहुंचे हैं।